है लोग अच्छों वेलकम टू सीटी कॉंसेप्ट आसा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे आज के इस बीडियो में हम लोग देखेंगे कि हाली में जो पेपर हुआ है महात्मा गांधी कांसी बिद्यापीट का जो इंट्रेंस एक्जाम हुआ है बीए कोर्स के लिए इसमें जो भी कोशन पूछे गए हैं उस प्रस्न पत्र को हम लोग यहां पर देखेंगे और जितने भी कोशन पूछे गए हैं उसके आंसर्स हम आपको बताएंगे पिछले दो सालों से हमने जो भी कोशन पेपर पिछले साल पूछा गया था और उसके पिछले साल भी पूछा गया था हम लोग ने उसका भी सोल्यूशन आपको दिया था सारे कोशन के और उस वीडियो पर भी आप सभी का बहुत प्यार देखने को मिला है और इस साल जो प इक्जाम सुरू हुआ है ठीक है कॉमन इंवर्सिटी इंट्रेंस टेस्ट के बारे में आप लोगों ने सुना होगा और आप में से कई बच्चे इसमें अपियर भी हुए होंगे इस साल अब जो यह इस्टेट यूनिवर्सिटी है यूपी की एंजीके बीपी ठिक है यह यूँ कहें तो उत्तरपरदेस का सबसे मतलब माना जाना यह इस्टेट इन्वर्सिटी है बहुत पेमस है जो कि वारार्णसी में इस स्थीथ है और यह आपको पता होगा कि यह सब इस situation नहीं है वैसा तो बहुत सारे इनिवर्सिटीज़ है सेटी अनुवर्शिटी जो है वह सामिल दिमें लेकिन एक सामिल नहीं है इसलिए यह अपना पेपर जो है अलग से कंड़क्ट करा ती करी है ठीक है पिछले आपके पेपर में देखने को मिल रहा है ठीक है और मैं अभी एक एक करके आपको बता भी दूंगा ठीक है कि कौन-कौन से कोशन आया है सारे कोशन आप देखेंगे तो आपको पता खुद भी चल दाएगा पहले से जो चैनल से जुड़े हुए है और जो आप रजनी सर को है और यहां पर आपको यह भी बतायी equipment कर नहीं है यानि कि नो निगेटीय मार्किंग कोई भी मार्किंग इसमें नहीं होता है और अब हम लोग चलते हैं अब और एक कर कर लीजेगा मैस करने के बाद खर्व में बताएगा कि आपका कितना मर्क्स है सो में से ठीक यह कि कि लिगटी मार्किंग है नहीं तो बताइगा कि इतने सही हुए है कि कि неп dangerous आपको आ रहे 400 मार्क है तो एक कोश़र मतलब की 400 मार्क सकें तो 100 कोशन है और एक क्ोशन कितने का चार्व नंबर का तो टूटल कितने हो जाएंगे चारसों नमर इसे सबस्क्राइब कर लिजेगा और इससे पहले आगे बढ़े तो चैनल को भी सब्सक्राइब पलिजेगा सुटी कॉंसेप्ट को और बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा ठीक ताकि आगे आने में जो अपके ठीक है पहला कोशन भारत का पहला परमाडू उर्जा केंद्र कहां इस्थापित हुआ तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका तारापूर इसका करेक्ट आंसर था explanation नहीं देंगे आपको क्योंकि explanation अगर देने लगे तो 100 question का explanation देने में बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी तो आप लोग बस answer देख लिजेगा और मिलान कर लिजेगा तो तारापूर इसका correct answer होगा और दूसरा question था किस समिधान संसोधन के द्वारा मौलिक करतब्यों को भारती समिधान में सामिल किया गया है तो ये थाप का correct answer बच्चों 42 समिधान संसोधन ठीक है 42 समिधान संसोधन आगे बढ़ते हैं और आगे का question देखते हैं ये रहा तीसरा question हवा में oxygen का परतिशत कितना होता है देखे कितना easy question पूछा गया था कि हवा में oxygen का परतिशत कितना है तो ये 20 परतिशत के आसपास होता है 19.something तो 20% हम कह सकते है वैसे तो 21% होता है बट 20.something होता है ठीक है सारी मैंने 19 बोल दिया 20.something होता है ठीक है बट पहले से हम लोग पढ़ते हैं कितना 21 होता है बट इसमें 20 दिया है तो करीब करीब मतलब 20.something होता है बट हम 20 लेकर चलेंगे इसमें ठीक है तो 20 हो जाएगा इसका सही आंसर रेड क्रॉस का समद्ध किससे है तो इसका समद्ध हो जाएगा युद में राहतकारे से इसका समद्ध हो जाएगा ठीक है रिलीफ वर्क इन वर कहीं भी लड़ाई जगड़ा हो जाता है तो उसमें जो रिलीफ वर्क के लिए ये रेड क्रॉस जो है वो काम करती है आगे चलते हैं आगे रहा पच्वा सवाल दादा साहब फाल के पुरुसकार किस छेत्र में दिया जाता है तो यह दिया जाता है बच्चों आपको यहाँ फर फिल्म यानि की सिनेमा जगत में आपको यह दिया जाता है दादा साहब फाल के पुरुसकार कहां दिया जाता है यह फिल्म जगत में दिया जाता है ठीक है आगे चलते हैं आगे चलते हैं के करके सारे कोशन आप देख लेंगे उस्तम न्याले में न्याधीसों की निकती की जाती है किसके द्वारा की जाती है यह किया जाता है बच्चों आपके यह प्रेसिडेंट के द्वारा यानि की रा catfish क्या हो जाएगा ये इसका correct answer हो जाएगा आपका catfish आगे बढ़ते हैं और लेते हैं आठावा सवाल ये रहा आठावा सवाल कि Bombay High is famous for तो Bombay High का नाम आपने सुना होगा ये Bombay High किसले famous है तो यहां पर petroleum उत्पादन होता है तोवर्दे वीडवादनी किसने लिखा है तो यह लिखा है किसने सुरेकां्तिरपाथी निराला भीत ने ये लिखा था अगले question सत्यार्थ प्रकास सरोपर्थम कहां प्रकासित हुआ ठीक है तो यह कोई ने कोई हर साल कोश्चन जो होते हैं जो भी में पूछे जाते हैं तो एक दो कोश्चन वारार्सी से रिलेटड होते ही है तो सत्यार्थ प्रकास जो था वो कहां से प्रकासित हुआ था ये वरार्जी से ही प्रकासित हुआ था सत्यात्र में आप लोगों ने पढ़ा होगा ठीक है तो यह हो जाएगा यह क्लेकर अंसर हो जाएगा वहारी सांतिップीट्र बिले किस गवर्णर जन्डल ने आरंव्ध किया था तो किस ने वैसे सारे के सारे कुवेशन जो है वो कई न कई जी के से क्वेशन है यहसे कोश्छन है वाडब यहाँ पर देखेंगे हम इतना यह जी कुशन था डी के बाद फ के बाद जी और विशे देखेंगे आप लास्ट वाला एप के बाद जी एच के बाद आई हो जाएगा यानि कि अपके बाद ना जी से क्वेशन है आपके रीजिंग से इसे घुट हो तो यहां पर देखें बैंक इजरे टो मनी तो बैंक किसका सर्पूलेशन करता है मुझा थिक है मनी रखता है देता है बाठता है सब तो अलग-लग बेक्स को प्रॉइड करता है आप भी रखते होंगे पैसा निकालते होंगे ठीक है तो मनिका लेंदेञ वो करता है उसी तरी के जो ट्रांस्पोर्ट होते है यानी कि क्या यहां पर परिवार परिवार वो क्या करता है समान को ढोता एक जगह से दूसरी जगह पर ठीक है और पहुंचाता है एक जगह से दूसरी जगह पर तो यह गुट्स इसका correct answer हो जाएगा यानि कि जो transport होगा वो किसे related होगा वो हो जागा आपका correct answer goods ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला question देखें तो यहां पर पूचा गया था निवनिकित में से कौन सा अधिवर्स नहीं है यह calendar से question है और काफी easy question था आपको बस बताना था कि कौन सा is not leap year मतलब कौन सा leap year नहीं है तो leap year आपको पता यह जो 4 से विभाईत हो जाए या फिर 400 से विभाईत हो जाए ठीक है क्योंकि द्वारा राष्टी प्रतिक अपनाया गया तो राष्टी प्रतिक जो है वो कव अपनाया गया था इस बारे में भी आपने पढ़ाओगा नेशनल इंबलम को कव एडॉप्ट किया गया था गॉर्मेंट अफ इंडिया के द्वारा तो यह 26 जनवरी 1950 को किया गया था आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं यहां पर अपने अक्ष पर एक गूडन के लिए प्रिथिवी द्वारा लिया गया समय कितना है अब देख सब्सक्राइब याद करना है मिनट ठीक है मिनट तो चल जागा फिर सेकेंड भी आद करना है इसका सही आंसर वैसे हो जाएगा ऑप्सन नंबर ए टेश गंटे 56 मिनट 4.09 सेकंड ठीक है यह एक्जैक्ट टांसर होगा आपका आप्सन नंबर ए हो जाएगा आगे बढ़ते ह है आगे था भारत वर्स में कितने 22 धरोहर हैmber 222 के डेटा के आनुसार अगर हम बात करें वर्ट हरीटे साइट कितने हैं भारत में थे इना आपका correct answer हो जाएगा 40 कितना हो जाएगा यह 40 जो है वह आपका correct answer हो जाएगा अभी के period में अगर देखें हम तो 40 जो है World Heritage sites है कहां इंडिया में आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल यह 21 सवाल भारत में प्रथम राष्ट्य सिक्षानिती का स्रीजन हुआ था तो कब हुआ था अभी देखें न्यू एजुकेशन policy जो है वह अब implement होने वाला हो सकता है 2024 में ना हो पाए 2025 में हो तो यह थोड़ा सा news में भी है और news में ना भी रहता है तो यह तो factual सवाल पूछते ही है तो भायाद में प्रथम राष्ट्य सिक्षानिती कब आया था वर्ष 1986 माया था और अभी रिसेंटली आया ठीक आपको पता होगा निव एजुकेशन पॉल्सी आया तो यह क्या अंसर हो जाए इसका यहां पर यह 1986 अगे बढ़ते हैं आगे पर सन्युक्त राष्ट संगध्वारव परतेक वर्ष अंतर राष्ट मानवथिकार दिवस मनाया जाता है कब सबसे आधा उर्जा तो थर्मल एनर्जी जो है वह हमारे हां सबसे ज़्यादा उत्पादन किया ठीक है ताप यह विद्यूत उर्जा बट अगर हम बात करें सोर्स की उसमें कोईला जो है वह सबसे बड़ा सुर्थ है सबसे महतपूर सुर्थ है जहां से आज भी हम लोग कोईला से हमारी जो मोस्ट इनर्जी जो नीड्स है ना इंडिया की वह सारे कहां से पूरे होते हैं वह होते हैं कोईला से फाइल एरिया किस प्रकार से होता है तो यह प्रोटो जवा यानि की प्रोटो जवा के काड होता है फाइल एरिया एक रोग है आपको पता होगा यह क चोटी से किताब होती है चोटी से पहले आती ठीक है उसमें भी यह कोशन दिया रहा था ठीक है यह टंगस्टन हो जाएगा इसका करेक्ट अंसर आगे चलते हैं अगला कोशन मनाया जाता है बताव बहुत इजिकुशन था ये फिर्र वे दिवस कमनता है ठीक है तो यहां पर हो जागा ये 22 अप्रेल 22 अप्रेल मना चाता है बात करता है तो यह इसका करेक्ट-ांस हो जाता आघे असी इसका यह करेक्ट आंसर हो जाता आगे चलते हैं भारत में वस्तुयम सेवा कर GST प्राड़ाली कब लागू हुई थी तो ये ये लागू हुआ था आपको पता होगा कि 2017 में GST आया था और लागू हो गया था आपका जुलाई 2017 से कब हो गया था जुलाई 2017 से आपका गू हो गया था 2005 में सुन्दरवन डेल्टा कौन सी नदी बनाती है काफी बेसी कोशन है सभी को पता होगा गंगा और ब्रहंपुत्र नदी जो है वो सुन्दरवन डेल्टा बनाती है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं ब्याव बेंगॉल में ये बनाती है आगे चलते हैं हम परमाडू परिक्षड किया तो यह आपको पता होगा इसकी कहानी आपने हो सकता है पड़ा हो यह आपका हो जाएगा 1974 में किया था कब पोखरण में किया गया था यह परमाडू परिक्षड 1974 में बेदों की ओर लोटों का नारा किस ने दिया तो यह स्वामी दयानंद सरस प्राश्पति का नाम आपने सुना ओगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नम्मर भी यह अब 32 सवाल आगे बढ़ते हैं भारत में सरोप्रितम राश्पती शासन कहां लगाया गया था यह लगाया था कहां पर पंजाब में कहां पर लगाया था पंजाब में ठीक है तो काफी कोश्चन जो है वो जीके से ही है ठीक है जनल स्टडी से है या फिर बोले की जीके से है ठीक है जनल लॉनलिस से तो सारे के सारे कोश्चन जो है न कहीं न कहीं अगर आप लाइफ क्लास से जूड़ते होंगे रजनी सर के लाइफ क्लास में तो आप सारे कोश्चन कोशन नाइंटी परसंट कोशन आप आराम से बना सकते हैं इसमें से एक दो कॉशन बहुत प्रीकी थे वह सकता है कि भूत प्रेक्ट्ट वे उसमें दिक्कात आ रहे होगी बादवकी ये सारे कोश्चन जमें जीजना देख पारा हूं सारे कोश्चन रजनी सर ने कहीं न कहीं करा रखे थे ठीक है मूर्ति देवी पुरुषकार किस छेत्र में दिया जाता है तो यह बच्चों दिया जाता है आपको किस छेत्र में यह साहित्य के छेत्र में यानि की लिट्रेचर के फिल्ड में आपको दिया जाता है ठीक है लिट्रेचर के फिल्ड में अगला कॉशन हम देखे तो यहां पर किसने बनाit। भारत SpaceX ब्हारत बाइविट especially किसने अगला कोशन था निम्ले निम्लीकित में से कौन सनेहक पर्यों किया जाता है लुब्रीगेंडיל के रूप में यूज किया जाता है तो इसमें से यह ग्रिफाईड जो है दो लूब्रेंड़ के रूप में यूज़् किया जाता ठीक है अगे चलते हैं में अगला पूचन हा भारत में गन्णा का सबसे बड़ा उथा राज państwa कौन सा है तो यह अपना उत्तरप्रदेश कौन है यह अपना उत्तरप्रदेशिक कगन वहना का सबसे बड़ा उत्पादक राज है वायो मंदल में सबसे अधिक किस गैस की मातरा है अभी पूछा था कि आप पाए जाता है अभी पुछा नाइट्रोजन कितना पाए जाता है ठीक है वह तो नाइट्रोजन अठार परसेंट आपको पता होगा और ऑक्सिजन के बारे में भी पूछाता काफी बेसीक निलिगत में से तो राज जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आगे चलते हैं अपात काल में निमलिक में से किस अनुछेत को निलंबित नहीं किया जा सकता है सस्पेंड नहीं किया जासता इमर्जेंसी के टाइम में भी तो भाई यह जो है आर्टिकल 21 आर्टिकल 21 राइट टुलाइफ की बात क बलते हैं कि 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 अलमांती मांकि संधि पर बना है तो ये है क्रिश्न नदी पर कौन सा ये होजबाओ इसका क्रिश्ण नदी पर ये क्रिश्ण नदी पर ऑगे कि उभाणत के बहुत प accountability भारत के किस राज का सबसे लंबा समुद्रतत है देके गे lpa से एक कुछा पूछा फिर गुजरात से कोशन पूछा तो सबसे लंबा संदूरों-थर्ट किसका हो जागा कोश्टल कोश्टल इसका हो जागा यह जागा गुजरात का आगे चलते हैं किस दक्षड भारती राजय में उत्तम ग्राम प्रसासन था तो चोल साम राजय का आपने यह थे चंदर बरदाई हिंदी में भी आपने पढ़ा होगा काफी जी कुर्शन था ठीक है निविगित में से किस राजवन्स ने सरवप्रतम स्वड मुद्राय चलाई तो सरवप्रतम तो चलाये था किसने कुसाडों से कुसाडों ने लेकिन सबसे ज्याधा किसने चलाय था वह गुपतों ने चलाय था तो पुछाय सबसे पहले किसने चलाय तो कुषानों किस गुप्त थासक ने ownership की उपादी धार की तो चंद्रकु डृत्यकुत को ही हम्लों अगला कुछन गौतम बुद्ध ने अपना प्रतम धर्मो धर्मो पदेश कहां दिया था तो यह भी वारारसी में यह पेपर होता है क्योंकि अगला कुछन पहले पूछा था और यहां पर सारनाथ जो है वह भी वारारसी में ही है तो यह गौतम बुद्ध वाला सवाल धर्मो पदेश कहां दिया था सरपरसं सारनाथ में अजनता परसिद्ध किसलिए तो यह चीत्रों के लिए है पेंटिंग्स के लिए अजनता में कई करिक्टांस रोजाएगा ठिक softly कर जाता है तो यह चाहता है बच्चों वालम्की को ठिक है और बालमी के कौन तो रहमार के रचाइता वालमी की ठीक है यह वालमी की हो गए आगे चलते हैं जैनमत के संस्थापक महाबीर कहां पेडा हुए थे तो महाबीर अपने जैन धर् यह थोड़ा सा कठीन हो सकता था आपके लिए ठीक है बट पुसे मित्र सुंग जो है इसका क्या हो जाएगा करेक्ट टांसर हो जाएगा इन्होंने असमेध यग करवाया था अपने सासनकाल के दोरां अर्थ सास्त्र के लेखक कौन है तो यह बहुत इजी कोचन था यह कौट कि अगला कोशन था 57 नमर कोशन बowatin कोशन है तो अर्थ सास्त्र कले और Pi को थे इंगे कॉटील को जाएंगे कोटिल ले यानिया कि चाड़के के नाम साथ जानते इनको को था अगे चलते हैं अगले ओपर टो अग्ला को सिन था भारत का नेपोलिय। किसे कहा जाता है तो बहुत बेसिक कोशन था कौन हो जाएगा समुद्र awakth कौन याजएगा बचल समुद्र गुपत है इसका खरेक्ट और हो जाएगा आगे चलते हैं DAVID किस ने आर escrn था और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा लगजंबर्ग क्या हो जाएगा लगजंबर्ग इसका यूरोप का देश है यह लगजंबर्ग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतियों समाजिक अनुदान आयोग गठित किया गया था किसकी अनुसांसा पर तो यह किया गया था सरोपली राधा कृष्ण आयोग की अनुसांसा पर ऑप्सन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा ठीक है आगे चलते हैं आगे यहारा कोशन भारत में बैग्यानिक तरीके से पहली बार राश पब्लिक सीक्टरश अंडर्टेक्ण कान सा है डोले है आपका कर्टाच अंसर ग्री कंचिर क्रिट के बारे में है कि अग्री कल्चे क्रेडिक कॉन देताा है तो साख खेंग कौन है सारे लोग बिते ठीक है नरेगा के बारे में आपने सुना होगा महात्मा गंधी राष्टि रोजगार योजना ठीक है तो यह जागा इस तक आउसर हो जाएगा किद्धों देशों के बीच Red Clip रेखा है कितना कोशन था बहुत इजी कोशन था भारत और पाकिस्तान के बीच Red Clip रेखा है घाउ ठीक है यह स Beneva नगर और राष्ट्ट किसके उधारण है तो यह हो जाएंगे सार्दा एक्ट क्या रोकने के लिए पारित किया गया था तो सार्दा एक्ट जो पारित किया गया था यह चाइल्ड मैरीज से संबंदी था उसको रोकने के लिए यानि कि बाल विबाह को यह रोकने के लिए यह लागू किया था चाइल्ड मैरीज ठीक है इसको रोकने के रूप में संचित किया जाता है तो यह संचित होता है गलाइक कोजन के रूप में इस कौन से ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो ग्रीन हाउस गैस इसमें हाइड्रोजन जो आपको दिख रहा है ऑप्सन नमबर डी यह ग्रीन हाउस गैस नहीं है बाद बागी जो आपको दिख रहे हैं आपर मीथेन नाइटरस ऑक्साइड और क्लोरोफोरो कार्बन यह क्यों जाएंगे यह आपके ग्रीन हाउस गैस हो जाएंगे लिवकित में से ब्रिक का कौन सा कारें नहीं है तो यह पहला वाला नहीं होगा पहला वाला इसका कारें नहीं है बाद बाकी जो दो है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन और सेलेक्टिव री एब्जॉर्ब्स अठीक है चैनित पुनसोशड और पराचनन तो यह दोनों हो जाएगा ऑप्सन नमर बी और सी दोनों सही है यानि कि ऑप्सन नमर डी आपका करेक्ट मात हो जाएगा ठीक है 'll give जलते हैं आगे है हिमोफोलिया है ओं और हमोफीलिया क्या है तो हीमोफिलिया एक यह है जिनेटिक डिजीज हैðे जरेटिक बीमारी है यानि Vivian एक अनुवांसिक ब्याधी है ब्याधी का मतलब रोग होता है ठीक है यह बीमारी हो जाईग आपका चेनेटिक डिजीज आगे चलते हैं आगे कौन सी महिला सरोपर्थम अंतरिश में पहुंची थी काफी बेसिक कोशन है जंदल जंदल नौलेज की छोटी-चोटी में भी उसका आंसर होता है बैलेटीना बैलेंटीना , तेरिस कोवा मैं आपने सुना होगा यह पहली महिला थी है वैसे भारत का चावला भारत कि थी टीक है भारत का पूचसा तो क्ल्माशा आप आपका अंसर हो जाता स्वेज नहर किसे जोड कि से जोडती है बहुत डैसी माहाराष्ट मेल ने का बुद्धी मत्रा बुद्धी मत्ता तर यह आगे चलते हैं रोड़े सारों में वायू को पर्दूसित करता है तो इसका सहांसर हो जागा बच्चों सीशा क्या जाएगा इसका से उन सरो जागा सीशा और आगे अगर हम देखें तो आपका हो जागा कौन सा कुछन आगे यह सीशा हो जागा कि आप आपको पता होगा यह 22 मार्च को पीछे प्रित्वी दिवस भी पूछा था अभी वाटर भी पूछ लिया ठीक है आगे चलते हैं अगला कोशन आपका रहा यह किस ग्रह पर सबसे अधिक ज्वाला मुखी है तो ज्वाला मुखी सबसे आदा आते हैं कहां पर सुक्र ग्रह पर ऑप्सान नमबर एक करेट हो जागा प्रितिवी के वाई मंदल की पांच भी परत कहला आती है तो पांची मतलब सबसे उपर व अकरमण निर्तित्व किस ने किया था विया किया था मुखुमत बीन कासी में अगबर का सासनकाल था कब से कब तक पंदर सोच्वपन से सोले सो पांच तक था आगे चलते हैं ऑप्सान नमर भी हो जागा इसका करेक्ट कन्या कुमारी यह कन्या कुमारी देखे इसमें चार सब्सक्राइब काम नहीं करता है तो कौन सा अंग काम नहीं करता है तो कौन सा अंग काम नहीं करता है तो यह हो जागा आपका यह है ठीक है यह लीवर आपका काम नहीं करता है तो आपका यह डायविटीज में लीवर काम नहीं करता है तो इसका करेक्ट अंसर यह इसका अंसर होना चाहें लीवर हो जागा इसका अंसर आगे चलते हैं निवकित में से कौन सा रक्त समूं का यति सरोगराही होता है क्या गोल तुफान गच्णवा आते हैं आपके ब्रहसपति पर उचल तारा कि पूछ किस दिशां में होती है तो ये सुरी से दूर होती है आनि कि option number आपका D हो जाएगा ठीक है आगे चलते हैं ओजोन परत में छेद के लिए कौन जिमेदार है तो ये क्लोरो फोरो कारवन का आपने नाम सुना होगा CFC सबसे अधिक चीनी कहां पैदा होती है तो ये अभी मतलब रिसेंट अगर देखे तो अभी तो भारत नंबर वन पर चला गया पहले ब्राजिल था ठीक है दुनिया का सबसे बड़ा दीप कौन सा है ग्रीन लेंड हो जागा option नंबर भी करेक्ट जेन दविस्ता किसकी धर्म प Province के लेख़ लेखा कौन है तो कमाईडी के लेख अप सुने होंगे नाम जैसंकर प्रसाद जी का संसत के अधिवेशनों के बीच अधिक्तम अंतराल कितना हो सकता है तो ये छे महीने से ज्यादा नहीं हो सकता है तो छे महीने सा करीकटांस भ outfits राष्ट ये प्रदूसर दिवस कब मना जाता है ये दो दिसंबर को मना जाता है option number a correct पाला बेग्यानिक जिसने खोज की की प्रितवी सूरी के चारो और घूमती है तो ये हो जाएगा आपका कौपर निकस ठीक है कौपर निकस ने बताया था कि ये जो है ये घूमती है किसके हाला कि इसके कई सारे अलग-अलग answer गैलीलियो भी आपको answer मिल दाएगा बट इसमें गैलीलियो है नहीं तो कौपर निकस इसका correct answer हो जाएगा तो ये पूरे जो question थे hundred question hundred question का हमने answer आपको बता दिया है जितने भी बच्चों ने अगर paper दिया है तो आप अपना match करके देख तो कितने सहीं किया है एक वसन चार नमर का है to total 400 में से कितने नमर आप क्यार है आप comment box में आप बताने बता दीजेगा ठीक है ताकि हम कोई पता चलता रहे कि आप लोग ने कितना कुछन जो है वो सही किया है कितना गलत किया है ठीक है और इतना ही था इस वीडियो में मिलते हैं और चैनल को सब्सराइब कर लिजेगा ठीक है और प्रेस कर लिजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो मे तब तक लिए आप सभी को बहुत बहुत धनेबाद खुश रही है पढ़ते रही है